मन्जिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंकों से कुछ नहीं होता होसलों से उडान होती है अपनी लगण और मेहनत के बलपर देश और दुनिया में पहचान बनाने वाली जिले की बेटी अपने घर में उपेक्षित है जी हाँ हम बात कर रहे हैं लोहरडगा शहर की कर्चा टोली निवासी सरिता कुमारी की जिसने साइक्लिंग की दुनिया में राजे और देश के अलावा विदेश में भी अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया कर्चा टोली निवासी मजदूर सनिया उराओं और सातो उराओं की बेटी सरिता ने विपरीत परिस्थिती के बावजुद जूनियर साइकलिंग में राष्ट्रिय और अंतरराष्ट्रिय अस्तर पर पदकों की जड़ी लगा दी लेकिन आज भी जिले के अधिकारी और जन प्रतिनिदी उनको पुरस्कृत करना तो दूर सम्माने तक नहीं कर पाए जिसका मलाल खुद सरिता को भी है सरिता का कहना है कि घर की बेटी को अगर घर में ही सम्मान ना मिले तो फिर मन छोटा होता है और मेहनत को मुकाम तक ले जाने में दिक्कत होती है सरिता कुमारी ने एथलेटिक से अपनी शुरुआत की थी लेकिन एक दिन साइकलिंग की ट्रायल में जाने के बाद उनकी दुनिया ही बदल गई और फिर देखते ही देखते ही जिले से राजी और राजी से देश के लिए खेलने का गौरव प्राप्त हुआ साल 2021 से साइकलिंग की शेतर में पहुंची सारिता ने अब तक दरजनों गोल्ड मेडल सही कई पड़क जीता है राज्ट्रे अस्तर पर 2022 में गोवाटी में आयोजित जूनियर राज्ट्रे प्रतियोगिता में तीन गोल्ड और एक सिल्वर मेडल के साथ बेस्ट राइडर का खिताब भी जीता था 2023 में राची में आयोजित राश्ट्रिय प्रतियोगिता में तीन गोल्ड मेडल जीत कर अंतर राश्ट्रिय प्रतियोगिता के लिए भारत का प्रतिने धित्व किया जिसमें साल 2024 में आयोजित जूनियर एशियन चैंपियनशिप में एक गोल्ड और एक ब्रॉज मेडल प्राप्ट किया था वहीं 2024 में चीन में आयोजित जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में 500 मीटर साइक्लिंग रेस में पदक से वंचित रही लेकिन मात्र 36.06 सेकेंड में रेस पूरा कर रास्ट्रिय रिकॉर्ड अपने नाम किया सरिता के इस रांदार उपलब्धी पर देश तारीफ करते नहीं ठकरा लेकिन अपने ही राज्य और जिले में उसकी कोई पूछ नहीं सरिता को ना तो कोई सम्मान मिला है और ना ही कोई संसाधन जिसकी वज़ा से वह अपने ही शेत्र में उपेक्षित है अब ऐसे में वह राज्य और देश का नाम कैसे रौशन करेगी सरिता ने बताया कि घर की माली हालत भी ठीक नहीं है देश और राजे का नाम रोशन करने के बावजूद उसे अपने ही शेत्र में सम्मान नहीं मिल रहा मेरा नाम है सरीता कुमारी मैं हर्मुकर चाटोली लोर्दगा की निवासी हूँ मैं साइक्लिंग गेम करती हूँ मेरा साइक्लिंग गेम पहले मैं ऐफ्लेक्स की चार साल उसके बाद हमारा ग्राउंड पे जब हम त्रेनिंग कर रहे थे तब हमारा एक साइक्लिंग एसोशियन के सेक्रेटरी लोड़ा के दीपक हैम्रमसर आये उन्होंने बताया कि हमें साइक्लिंग का ट्राइल हो रहा है तो जिनको देना है वो इतने डेट को आजाए करके तो हम उस दिन गेर ट्राइल देने के लिए पहले डिस्टिक लेवल पर ट्राइल दीए उसके बार स्टेट लेवल पर उसके बाद बूला गया उसके बाद लínग से मैं मेरा साइक्लिंग से पढ़िए भांटेज वन गहली Os ठीक परफोमेंस ठीक था बट उतना चाह परफोम नहीं कर पाई थी जरकन को उसके बाद 2022 में नेशनल खेली उसमें मेरा एक सिल्वर मैडल था उसके बाद 23 में में मलेशिय के थी एचन चाइमपेंशिभ खेलने के लिए उसके मेरा मैडल नहीं था अपना बेस्ट डी उसके बाद 2023 दिसंबर में नेशनल खेली उसमें मेरा तीन गोल्ड था और मुझे बेस्ट डार का ओर्ड भी मिला था और फिर 2024 में मेरा एक गोल्ड था और ब्राउंस था उसके बाद अभी फिलाल में अगस्त में जूनियर वड्ड चैंपेंशिफ खेल का ही चाइना जाके उसमें मैं अपना बेस्ट डी मैडल तो ने आया बट अपना एक नेस्नल डिकोड बनाई इंडिया के लिए दिक्कत यह कि मतलब साइ इतने मांगा अगर मुझे सरकार अच्छी साइकल देगी क्योंकि साइकल कदाम 10-11 लाक रुपय का है तो घर से खरीदना थोड़ा मुस्किल है अगर जरकन सरकार मुझे अच्छी साइकल देगी तो मैं भारत के लिए जहारकन के लिए अपने जीला के लिए मैं अच्छा ख खेलू और भारत देश के लिए मेडल जीतू मेरे पापा मजदूरी का काम करते हैं अभी उनका फिलाल हाथ कराव है तो वह भी घर कर नहीं पा रहे हैं काम ममी हाउस वाइफ है तो घर चलाना थोड़ा मुस्किल भी हो रहा है अभी न्यूज विंग के लिए लोहडगा से प् पार के रिपोर्ट